नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका डेली करंट अफेयर सीरीज़ में, और जिसका मेन है हमारा PSIR, GS two, NET, JRF और PGT, और ऐसे कोई भी एग्ज़ाम जिसमें इंडियन Constitution और Polity, भारतीय राज्य व्यवस्था और जो है Constitution संविधान के जहाँ से क्वेश्चन आते हों वो सब के लिए ये है और वो सारे एग्जाम्स में आते हैं, ये सब आपको पता है। और आज की डेट है twenty ninth of JANUARY two thousand twenty two और आज के जो टॉपिक्स हैं वो डिसरप्शन इन पार्लियामेंट को लेकर के है। और सुप्रीम कोर्ट ने एक डिसीजन दिया है, जो बीजेपी के कुछ एमएलएज जो थे उनको सस्पेंड कर दिया गया था उनको लेकर के, ठीक है। और नेक्स्ट हमारा टॉपिक इसमें होगा तीसरे नंबर का कोटा इन प्रमोशन में लेकर के। तो आइए आज के पहले टॉपिक से हम स्टार्ट करते हैं कि डिसरप्शन इन पार्लियामेंट में इसमें क्या कंटेक्स्ट क्या है, इसका न्यूज़ में क्यों है कि सुप्रीम कोर्ट ने अपना एक रीसेंट जजमेंट दिया और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भारत जो है वर्ल्ड लीडर अगर बनना चाह रहा है, उसके एस्पायरेशंस हैं ऐसे, तो वो अपने सिटीजन्स के वेलफेयर के लिए काम करे, ना कि एक दूसरे पर उसके नेता क्या करें, एक दूसरे पर अटैक करें संसद में। तो वो क्या करना चाहिए उन नेताओं को, वेलफेयर पे काम करें, ना कि एक दूसरे पर अटैक करने में। पचहत्तर साल हो गए हैं तो उसके लिए अगर आप वर्ल्ड लीडर बनना चाह रहे हैं तो हमारे जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो क्या करें, देश की तरक्की के लिए काम करें, एक दूसरे पर अटैक करने के लिए नहीं। और क्या कहा सुप्रीम कोर्ट ने कि स्टेट्समैनशिप पे काम करो भाई, नॉट ब्रिंकमैनशिप। मीन्स सरकार अच्छी बनाने वाले सिस्टम को, उसको हम क्या बोलते हैं, स्टेट्समैनशिप कहते हैं, ऐसे लोग जो अच्छी Governance दे सकें। और ब्रिंकमैनशिप कौन, जो चीज़ों को बिगाड़ते हैं, अपने फेवर में कर लाने के लिए दूसरों पर दबाव वगैरह बनाना, ये सब। और सुप्रीम कोर्ट ने और क्या कहा, आप इसे इंटरव्यू में या मेंस के आंसर राइटिंग में इसे फॉर्डर पॉइंट की तरह आप इनको यूज कर सकते हैं। कैसे कि सुप्रीम कोर्ट का जो कहना था इस जजमेंट में, क्या कहा है उन्होंने कि जो लेजिस्लेचर है वो पहला स्थान है जहाँ से न्याय जो है बांटा जाता है, जहाँ से न्याय का dispensation, dispensation of the justice start होता है। और क्यों? क्योंकि एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस होती है, क्योंकि लोग अपने प्रतिनिधियों को, अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को इलेक्ट करके भेजते हैं और वो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स देश के नागरिकों के लिए लॉ बनाते हैं, वहाँ पे उनके मुद्दों को उठाते हैं, उनकी प्रॉब्लम्स को जो है लिसन करते हैं, सुनते हैं, उन पर चर्चा करते हैं। तो इसलिए यहाँ सबसे पहला स्थान होता है जहाँ से देश की जनता के लिए वेलफेयर की बात होती है, उनको न्याय मिलता है। अब इसमें बैकग्राउंड क्या था इसका कि महाराष्ट्र की लेजिस्लेटिव असेंबली में बारह बीजेपी के एमपीएलए जो थे, सॉरी एमएलए जो थे, उनके डिसऑर्डरली कंडक्ट के लिए उनको क्या कर दिया गया, ठीक, मतलब ठीक व्यवहार नहीं था ऐसा बता करके उनको सस्पेंड कर दिया गया था, और पूरा कितना, पूरे एक साल के लिए, ठीक है। अब इस बात को लिया है किसने, सुप्रीम कोर्ट ने थोड़ा सीरियसली केस बेसिस में आया कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जो आप इस पार्लियामेंट में लेजिस्लेचर्स में क्या हो रहा है, डिस्कशन की बजाय क्या हो रहा है, डिसरप्शन हो रहा है। डिस्कशन को रिप्लेस कर दिया है किसने, डिसरप्शन ने, ठीक है। जबकि होना क्या चाहिए, डिस्कशन होना चाहिए, ठीक है। चलिए अब इसमें हम बात करते हैं अपने आगे वाले पॉइंट की, जिसमें कि हम डेटा बेस्ड बात करें कि पीआरएस नाम की एक संस्था जो है उसने एक अपनी रिपोर्ट निकाली और कहा कि भाई फिफ्टींथ जो लोकसभा थी 2009 से 2014 के बीच में लोकसभा ने 60 परसेंट टाइम काम किया बस, और राज्यसभा ने छियासठ परसेंट टाइम काम किया। मीन्स बाकी का जो टाइम बचा हुआ था हंड्रेड माइनस ये जो हंड्रेड माइनस सिक्सटी वन, इसके अलावा इसका जो बचा हुआ टाइम जो था वो सब कहाँ चला गया, वो सब का सब वेस्ट में चला गया। ठीक है, वो सब वेस्ट में चला गया, ऐसे ही राज्यसभा का। और दूसरी इसकी एक रिपोर्ट और आई, उसने क्या कहा कि सिक्सटीन लोकसभा में सोलह परसेंट टाइम वेस्ट हुआ, पंद्रहवीं लोकसभा में सैंतीस परसेंट, चौदहवीं लोकसभा में तेरह परसेंट, इतना टाइम उन्होंने क्या कर दिया, लॉस्ट कर दिया। और राज्यसभा की अगर बात करें तो छत्तीस परसेंट टाइम। हो सकता है पीटी में कोई क्वेश्चन बना दे प्री में कि लोकसभा की जो कार्य करने की जो क्षमता है वो क्या होती जा रही है, वो घटती जा रही है, डिक्रीज होती जा रही है, मतलब ईयर बाय ईयर। तो ऐसा कुछ हो सकता है क्वेश्चन बना दे। प्लस जब आप इसके लिए क्वेश्चन आएगा तो मेंस में आप आंसर राइटिंग के लिए इस डेटा को यूज कर सकते हैं, जिससे कि फॉर्डर पॉइंट की तरह से यूज किया जा सकता है। ये ये मिसप्रिंट हो गया है, इसको छोड़ दीजिएगा। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं अगले पॉइंट की, इसी में थोड़ा जूम कर लेते हैं। अब हमें इस बात पर भी सोचना होगा कि अगर किसी राज्यसभा में, लोकसभा में या स्टेट्स की जो असेंबली है, ठीक है, उनमें ये सब डिसरप्शन क्यों हो रहा है, डिसरप्शन क्यों हो रहा है? तो पहली बात तो कोई कंट्रोवर्सी होती है उनको पब्लिक इंपॉर्टेंस के मैटर्स पर लेकर के, उसकी वजह से क्या होता है, मुद्दा कहीं से कहीं चला जाता है और बहुत ज़्यादा अनरूली बिहेवियर होना स्टार्ट हो जाता है, एक दूसरे पर हंगामा वगैरह ये सब स्टार्ट हो जाता है। दूसरा उसमें क्या पॉइंट होता है कि इससे कुछ फ़ायदा भी मिल जाता है कभी-कभी रूलिंग पार्टी को, कि वो उससे जिम्मेदारी से बच जाती है, कि वो बोल सकती है ना रूलिंग पार्टी के भाई हमको तो काम ही नहीं करने दिया जा रहा, तो उससे उसका क्या हो जाएगा, और ऐसे डिसरप्शन में अपने बिल वगैरह को भी पा, पास करवा के ले जा सकते हैं, ठीक है। या कुछ एम एल एज़ को अगर जो रूलिंग पार्टी है उसका जो स्पीकर है वो क्या कर सकता है, मान लो चार छः एम एल ए जो थे उनको क्या कर दिया, सस्पेंड कर दिया, और उतनी ही मेजोरिटी की ज़रूरत थी उस बिल को पास कराने के लिए, तो उसके लिए तो आसान हो जाएगा ऐसे बिल पास कराने के लिए। दूसरी बात, lack of dedicated time for unlisted discussion, means जो अनलिस्टेड डिस्कशन होता है, अब इसमें जो लोकसभा, राज्यसभा या विधानसभा जो काम करती हैं उसमें दो प्रकार का टाइम होता है, एक तो होता है लिस्टेड, ठीक है, और एक होता है अनलिस्टेड। इन दोनों में क्या है, लिस्टेड वो तो कि लोकसभा राज्यसभा की उस जो स्पीकर के पास जो वहाँ का स्टाफ होता है उसके पास ये लिस्ट होती है कि भाई ये ये काम होने इस सेशन में या इस दिन, और इनके लिए कोई टाइम फिक्स नहीं होता। तो ये जो काम होते हैं इनको लेकर के मुद्दा उठता है कि भाई सरकार अपनी अपनी पसंद के मुद्दे उठा रही है, जो सरकार मतलब जो पार्टी गवर्नमेंट में है, बाकी इन मुद्दों को छोड़ रही है। तो जो विरोधी पक्ष होते हैं, अपोजिशन के लोग होते हैं, वो क्या सोच कहते हैं कि भाई इन मुद्दों को भी आप उठाओ, तो यहाँ से इस वजह से भी दिक्कत होती है। फिर क्या होती है, scarce resort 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 to disciplinary powers, ठीक है, मीन्स डिसिप्लिनरी जो पावर्स हैं, जो स्पीकर वगैरह होते हैं, वो मतलब ऐसा माना जाता है कि कई बार वो उसको मतलब पार्शलिटी उसमें कर जाते हैं, ठीक है, कि जिनके खिलाफ करना चाहिए उनके खिलाफ नहीं करते और जिनके खिलाफ नहीं करना चाहिए उनके खिलाफ वो कार्रवाई कर देते हैं, ठीक है। दूसरा क्या है कि पार्टी पॉलिटिक्स मीन्स देश पीछे छूट जाता है, सारा काम किसके हिसाब से होने लग जाता है, पार्टी पॉलिटिक्स मतलब हावी हो जाती है देश की या जनता के जो इंटरेस्ट हैं उनके ऊपर। दूसरी बात, अब यहाँ हम बात करते हैं जब इतना सारा हमको समस्या देखी तो भाई इसका इलाज क्या है, वे फॉरवर्ड क्या है। अगर हमें पार्लियामेंट में इस डिसऑर्डर को क्या करना है, कर्ब करना है, इसको कम करना है, तो क्या करें कि enforcement of code of conduct, कि एम पी एम एल ए वगैरह जो होते हैं इनका जो व्यवहार है उसको ठीक से क्या किया जाए, उस पर एक कोड ऑफ कंडक्ट हो, अगर वो उसका पालन ना करें तो उनको सज़ा वगैरह भी दी जाए, ठीक है, ऐसा होना चाहिए। क्योंकि जैसे कि हम क्लास में देखते हैं, ठीक है, बचपन में हम पढ़ते थे या क्लास लेने जाते थे तो जो स्टूडेंट्स दिक्कत पैदा करते थे उनको क्लास से बाहर निकाल सकते थे हम, ठीक है। लेकिन यहाँ पार्लियामेंट में और लेजिस्लेटिव असेंबली वगैरह में ऐसा क्या हो रहा है कि इनको ठीक से कंट्रोल नहीं किया जा रहा, मन मर्जी आ रहा है जो मतलब सारे काम कर रहे हैं। दूसरा, chairman should suspend MPs not following such codes, और अगर जो इन कोड को पालन न करें नियमों का, उनको बाहर कर दो भाई वहाँ से। दूसरा, और गवर्नमेंट जो पावर में है उसको भी थोड़ा और डेमोक्रेटिक होना पड़ेगा, ये नहीं कि अपनी ही मर्जी के सारे काम करे वो, ठीक है। और कुछ ऐसा भी करना होगा, एक प्रोडक्टिविटी मीटर, ये हम मेंस में यूज़ कर सकते हैं इसको, प्रोडक्टिविटी मीटर को, कि डेली राज्यसभा, लोकसभा या विधानसभा है उनमें क्या हो कि एक मॉनिटर जैसा कुछ एक सिस्टम हो जिस पर रोजाना का दिखाया जाए कि आज हमने कितना काम किया और कितना टाइम हमारा वेस्ट हुआ, तो डेली की डेली रिपोर्ट आए वहाँ पर, तो पता चले कि भाई मतलब हम किस दिशा में जा रहे हैं। अब इस टॉपिक से रिलेटेड आपके पास क्वेश्चन है कि आप लिख करके जिसे भेजिएगा, वो है कि highlight the issues associated with frequent disruptions of parliament, इसके जो क्या क्या इश्यूज हैं उनको लेकर के आप एक क्वेश्चन लिखें, और suggest measures to ensure smooth functioning of the parliament, means इसको लेकर के आप कुछ अपने सजेशंस दें उसमें कि इसको इस कैसे मीन्स रोका जा सकता है जो बार बार डिसरप्शंस होते हैं। और अब हम आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। नेक्स्ट टॉपिक क्या है? नेक्स्ट टॉपिक है कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया है कि जो बीजेपी के 12 एमएलए थे, ठीक है, उनको जब ये कर दिया गया था, उनको सस्पेंड कर दिया गया था, ठीक है, तो उसको लेकर के सुप्रीम कोर्ट में केस आया। और सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया कि महाराष्ट्र की जो असेंबली थी उन्होंने इनको जो सस्पेंड किया था उस पर लेकर के कुछ अपने क्या दिया, अपने कुछ डिसीजंस दिए हैं। और ये केस जुलाई से ही चला आ रहा था। अब इसको लेकर के हम थोड़ा इसमें डिटेल में जाएंगे।
ठीक है, डिटेल क्या है इसको भी थोड़ा जूम कर लेते हैं, अब आपको शायद ठीक से दिखेगा। ठीक है, डिटेल क्या है कि सुप्रीम कोर्ट ने अपनी कुछ ऑब्जर्वेशंस दी हैं कि भाई इनमें जब ये एम एल ए को सस्पेंड किया गया तो क्या कुछ गलती हुई, क्या ठीक हुआ, ऐसा कुछ। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि यदि जो सेशन चल रहा है करंट में, उस सेशन से बचे हुए टाइम है उससे ज़्यादा टाइम के लिए उसको क्या नहीं करना चाहिए, उनको सस्पेंड नहीं कर सकता कोई भी स्पीकर, चाहे वो एम एल ए की बात हो या एम पी की बात हो। एग्जाम्पल से समझ लेते हैं हम इसको। मान लीजिए कि सेशन ख़त्म होने वाला है, इस सेशन की अगर हम बात करें तो मान लो वो ख़त्म होने वाला है तीस मार्च को, ठीक है, और कोई मेंबर सस्पेंड हुआ जो है थर्टीन्थ ऑफ JANUARY को सस्पेंड हुआ, तो सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि आप बस यहीं तक के लिए सस्पेंड कर सकते हैं, ये नहीं कि पूरी साल के लिए उसको सस्पेंड कर दिया। तो बीजेपी के एम एल के खिलाफ जो महाराष्ट्र की गवर्नमेंट थी, वहाँ का जो स्पीकर था, उन्होंने यही तो किया कि उनको पूरे एक साल भर के लिए उनको सस्पेंड कर दिया। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि उससे ज़्यादा अगर किया जाएगा तो वो इलीगल माना जाएगा, उसको हम लीगल नहीं मान सकते। क्यों? कि वो आप उसको जानबूझ करके फिर तो उन एम एल को बाहर करने, जिससे कि आप अपने बिल वगैरह को पास कर सकें, और ऐसी चीज़ क्या मानी जाएगी, अनकॉन्स्टिट्यूशनल मानी जाएगी मानी जाएगी और इरेशनल भी मानी जाएगी, अतार्किक। ठीक है, अब सुप्रीम कोर्ट ने और अपनी कुछ चिंताएँ भी व्यक्त की हैं। ठीक है, वो चिंता क्या है कि भाई अगर जिस दौर में इनको क्या कर दिया, सस्पेंड कर दिया गया, तो वहाँ जो जो असेंबली या जिस कॉन्स्टिट्यूशन जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी को, जिस क्षेत्र को ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं, जहाँ से इनका जो है निर्वाचन हुआ है, उन लोगों का तो मीन्स कोई निर्वाचित जो M L A M P हैं, उन लोगों का तो रिप्रेजेंटेशन ही नहीं रहा वहाँ के लोगों का, क्योंकि वो तो विधानसभा में या राज्यसभा में जा ही नहीं सकते और उनके मुद्दे भी नहीं उठा सकते। तो जो सरकार होगी उस समय की पार्टी जो होगी वो तो अपने मनमानी के कार्य करेगी। तो सुप्रीम कोर्ट ने इस पर नाराज़गी व्यक्त की है अपनी। ठीक है, अब इसमें नेक्स्ट बात क्या आती है और क्या कहा है भाई सुप्रीम कोर्ट ने, और कहा है कि ये एक डेमोक्रेटिक सेटअप का जो हमारा इंडिया की गवर्नमेंट में डेमोक्रेटिक सेटअप चलता है उसको क्या कर रहा है, ये नेगेटिवली अफेक्ट कर रहा है। और इससे और क्या हो रहा है कि जो पार्टी सत्ता में आ जाती है, मेजोरिटी गवर्नमेंट में आ जाती है, तो वो अपने हिसाब से फिर उस पूरी उस, उसको संसद को या विधानसभाओं को अपने हिसाब से मैनिपुलेट कर लेती है और अपोजिशन पार्टी को डरा धमका करके मीन्स रखते हैं जिससे कि वो अपने हिसाब से काम करें। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये एक हेल्दी डेमोक्रेसी का हिस्सा नहीं हो सकता, इसे हम हेल्दी डेमोक्रेसी के लिए अच्छा नहीं मान सकते। क्यों? क्योंकि अपोजिशन अगर वहाँ पर नहीं है सरकार पर लगाम लगाने के लिए, अपने मुद्दे जो है इशू को जो है रेज करने के लिए, तो उसको हम हेल्दी डेमोक्रेसी नहीं मान सकते। क्यों? क्योंकि अपोजिशन के जो लीडर्स हैं, जो M L As M Ps हैं, वो भी तो जनता के हैं, भले ही अपोजिशन के तो क्या, किसी अदर पार्टी के तो क्या, मीन्स उनको आप डरा धमका करके उनको फियर में नहीं रख सकते कि जिससे वो ये डर जाएं कि अगर हमने कोई मुद्दा उठाया तो हमको सस्पेंड कर दिया जाएगा। तो इतना उनको न मीन्स उनके खिलाफ इस, इस प्रकार से कार्रवाई न की जाए कि वो डर करके रहें। ठीक है, अब नेक्स्ट क्या होना चाहिए उसके अलावा, तो अब सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा कि जो सस्पेंड हो जाते हैं उनके जो कॉन्सिक्वेंशियल बेनिफिट्स हैं उसको आप नहीं रोक सकते, ठीक है। मीन्स बेनिफिट्स मीन्स अब मान लीजिए कि कोई छः महीने के लिए किसी को सस्पेंड कर दिया तो जो सरकार है वो तो अपने हिसाब से उनके बेनिफिट्स वगैरह को भी रोक देगी। तो कोई भी एमएलए भाई क्वेश्चन उठाने से फिर तो डरेगा कि हमारे तो बेनिफिट्स भी बंद हो जाएँगे, हो सकता है जो हमको भत्ते वगैरह मिलते हैं वो सब बंद हो जाएँगे और हम तो सस्पेंड भी हो जाएँगे, तो ये सब भी नहीं चलेगा, ठीक है। इशू क्या था ये सब हमने अभी आपको डिस्कस कर ही लिया कि जो है जो एमएलए थे उनको सस्पेंड कर दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं कि थोड़ा सा ये जान लेते हैं कि इनको अगर सस्पेंड किया जाता है तो उसके प्रोसीजर क्या है सस्पेंशन का। तो महाराष्ट्र की जो लेजिस्लेटिव असेंबली है उसका जो रूल नंबर 53 है उसके अकॉर्डिंग जो स्पीकर है वो सारी पावर को एक्सरसाइज करता है और ऐसे किसी इशू पर अगर किसी को सस्पेंड किया जा रहा है तो उस पर वोटिंग नहीं होती, कोई रेजोल्यूशन नहीं आता, स्पीकर ने जो कह दिया वही फाइनल है, ठीक है। तो स्पीकर क्या कर सकता है, किसी को डायरेक्ट कर सकता है, डिसीजन ले सकता है कि भाई किसका जो बिहेवियर है मुझे अच्छा नहीं लगा और किसके बिहेवियर की वजह से हम किसको यहाँ से बाहर कर दें, एक दिन के लिए, दो दिन के लिए, दस दिन के लिए, ठीक है, इस हिसाब से। तो ये वहाँ पर उसका क्या है, नियम है कि किस हिसाब से उनको सस्पेंड किया जा सकता है और नहीं किया जा सकता है, तो उसके लिए प्रॉपर एक रूल है, ठीक है। तो जब स्पीकर ये आदेश पारित कर देगा तो वो व्यक्ति क्या होगा, एबसेंट हो जाएगा, वहाँ से आएगा नहीं, फिर उसकी मीटिंग्स में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, ठीक है। और अगर स्पीकर चाहे कि वो पूरे सेशन के लिए ही ना आए तो ये भी कर सकता है। जैसे अभी बताया था हमने कि तेरह जनवरी से लेकर के, ठीक है, और तीस मार्च तक उसमें जो टाइम बचा, तो स्पीकर चाहे तो बोल सकता है कि नहीं पूरे समय के लिए आप आओगे नहीं, आपको सस्पेंड किया जाता है इतने समय के लिए। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया कि ठीक है इतने ही समय के लिए आप कर सकते हो, लेकिन सेशन से एक्स्ट्रा जो टाइम बचा हुआ है उसके लिए आप नहीं कर सकते हो। क्यों? कि केवल सेशन वाला ही पीरियड उसमें का शामिल किया जाएगा, ये नहीं कि आपने जो है इसे तीस मार्च जैसे हमने एग्जाम्पल के लिए लिया था, तीस मार्च से ज़्यादा वाला भी आप क्या कर दो, सस्पेंड कर दो, तो ऐसा नहीं माना जाएगा। तो इससे लेकर के क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है कि the solution to unruly behaviour of MPs, कि भाई इनके जो अनरूली बिहेवियर हुई तो होता है उसका क्या इलाज है, कैसे इनके जो अनरूली बिहेवियर है उसको जो है क्या किया जाए, कंट्रोल किया जाए। आप जो है देखते होंगे कि लोकसभा राज्यसभा में जब उनकी मीटिंग्स चलती हैं, लोकसभा टीवी पहले और राज्यसभा टीवी पर आती थी, अब तो वो दोनों एक ही हो गए हैं, ठीक है। तो उस पर आप देख सकते हैं कि किस हिसाब से वो काम करते हैं, बहुत सारा हंगामा वगैरह होता रहता है, अच्छे से काम नहीं होता। तो वो कह रहे हैं कि भाई कैसे इनके बिहेवियर को हम कंट्रोल कर सकते हैं जिससे कि हमारी जो डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ हैं वो ठीक तरीके से काम कर पाएँ। इस पर आपको क्या करना है, कमेंट करना है और आंसर लिख करके सेंड करना है, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं नया टॉपिक जो हमारा लास्ट टॉपिक है तीसरे नंबर का। तो ये टॉपिक क्या है, कोटा इन प्रमोशंस, इसको लेकर के मुद्दा है, ठीक है। अभी रिसेंटली क्या हुआ था, कंटेक्स्ट क्या था कि जो भारत सरकार है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, उन्होंने एक प्ली दी थी, अपना एक रिक्वेस्ट करी थी सुप्रीम कोर्ट से कि भाई आप ऐसा करो, हमको उस आदेश को अपने को वापस ले लो जिस आदेश में यह कहा गया था कि कोई नया रिजर्वेशन वगैरह लाने के लिए यूनियन गवर्नमेंट को क्या करना पड़ेगा, डाटा कलेक्ट करना पड़ेगा कि कहाँ पर कितना रिप्रेजेंटेशन की कमी है किसकी, एस सी एस टी वालों की। मीन्स आपको अगर कोई प्रमोशन में रिजर्वेशन लेकर के आना है, ठीक है, प्रमोशन में रिजर्वेशन लाना है, तो पहले क्या करवाओ आप भाई, फील्ड में सर्वे कराओ और उसका डाटा कलेक्ट करो कि कहाँ पर किस फील्ड में किन सोसाइटी के किन सेक्शंस के पास में जो लोग हैं उनका रिप्रेजेंटेशन नहीं है। मीन्स आप अंधेरे में तीर नहीं चलाएँ कि बस आपका कल मन किया कि हम तो भाई प्रमोशन में जो है ला रहे हैं, या एससी वालों को हम ये दे दें, एसटी को दे दें, ओबीसी को हम ये दे दें, या किसी और को हम रिजर्वेशन दे दें। वो ऐसे अंधेरे में नहीं करोगे। आपको क्या करना पड़ेगा, एक डाटा, प्रॉपर डाटा कलेक्ट करना पड़ेगा जिसको आप प्रूफ दे सकें कि हाँ इसमें रिजर्वेशन की आवश्यकता है। अब मामला क्या था कि पहले से कई सारे हाई कोर्ट्स के, जैसे 11 हाई कोर्ट्स में ये वाले इशू चल रहे थे विभिन्न विभिन्न हाई कोर्ट्स में। तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा कि अलग-अलग पर जो ये जो इशू चल रहा है, लाओ तुम हमारे पास ले आओ इसे और हम इसको एक ही जगह पे यहीं पे क्या कर देते हैं, निपटा देते हैं। तो सारे केसेस को सुप्रीम कोर्ट ने अपने पास मंगा लिया, ठीक है, अपने पास मंगा लिया और तब उस पर फिर क्या कर रहा है सुप्रीम कोर्ट डिसाइड कर रहा है कहाँ कहाँ से केस गए थे, महाराष्ट्र, बिहार, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, त्रिपुरा वगैरह, इन सारी जगह से केसेस वहाँ पे गए थे। अब सुप्रीम कोर्ट ने क्या ऑब्जर्व किया है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये स्टेट की जिम्मेदारी, स्टेट मतलब सरकार की, मतलब भारत की जिम्मेदारी, भारत सरकार की, कि वो एक डेटा कलेक्ट करे क्वांटिफाइबल, जिसकी क्वांटिटी हो प्रॉपर, तब जाकर के आप रिजर्वेशन उसको ला सकते हैं। तो ऐसा ही एक नियम इन्होंने पहले ही नागराज केस 2006 में दे दिया था कि डाट अगर सुप्रीम मीन्स यूनियन गवर्नमेंट को, स्टेट गवर्नमेंट को कोई रिजर्वेशन लाना है तो उसके लिए वो प्रॉपर डाटा कलेक्ट करे, ठीक है। और इसी बात को उन्होंने जनरल सिंह जो केस था उसमें भी माना था कि हाँ नहीं नहीं ये जो जजमेंट था ये सही रहेगा, तो इसमें इसको और क्या कर दिया, कंसेंट कर दिया था, ठीक है। अब बात आती है इसमें आगे की, तो और क्या कह रहा है सुप्रीम कोर्ट कि central government must determine a time period to revisit the reservation policy. और क्या करे सुप्रीम, वो यूनियन गवर्नमेंट क्या करे कि एक ऐसा कोई टाइम पीरियड फिक्स करे कि जिसमें ये जो रिजर्वेशन पॉलिसी है इसका रिवीजन हो कि भाई कितने लोगों को रिजर्वेशन मिला, कितनों को ठीक से लाभ मिला, कितनों को लाभ नहीं मिला। ऐसा नहीं बस रिजर्वेशन चलता ही रहे चलता ही रहे, उस पर प्रॉपर सर्वे होना चाहिए। जैसे कि हमारे यहाँ जो सेंसस होता है, जनगणना होती है, दस साल में होती है, तो ये कह रहे हैं कि ऐसे ही रिजर्वेशन पॉलिसी को भी समय समय पर क्या करो, रिविजिट करो उसको। नेक्स्ट अब हम इसमें बात करते हैं, इसको भी जूम कर लेते हैं, आज हम जूम करना भूल गए थे उस समय पे।
आज तो जो है तीन बार रिकॉर्ड करना पड़ गया क्योंकि बीच में कोई ना कोई आ गया, ठीक है। चलिए इसमें हम बात आगे बढ़ाते हैं। Assessment on inadequacy of representation of the reserved categories in promotional post should be left to the states. Means अगर ये जो असेसमेंट कराना है कि कहाँ पर कितने लोगों का रिप्रेजेंटेशन है, ये भैया राज्य सरकारों को छोड़ दो आप, ये उनके लिए मत लाओ कि सेंट्रल गवर्नमेंट इसे करेगी, ठीक है। नेक्स्ट बात आती है कि पवित्रा केस की। पवित्रा केस में क्या मैटर था कि जो कैडर का सिस्टम था, उन्होंने कहा कि कैडर को पूरा एक यूनिट की तरह काउंट किया जाएगा, पूरी सर्विस को नहीं। अभी इसको हम समझते हैं, ठीक है। और इस पर क्या कहा सुप्रीम कोर्ट ने कि पवित्रा जो सेकंड वाला केस था, अगर हम इसकी बात करें तो बोला इसने कुछ, उम, अ, जो सेकंड वाला केस था पवित्रा वाला, उसमें जो डिसीजन आया वो प-, पहले वाले जो मीन्स अभी हमारा जो एक तो जनरल सिंह वाला केस था और एक नागराज वाला केस था, बोले इनके अकॉर्डिंग नहीं था ये जजमेंट, तो इसलिए हम इसको नहीं मान रहे। क्यों? क्योंकि एक कर्नाटका गवर्नमेंट का एक एक्ट आया था, उसमें इन्होंने क्या कर दिया था, कॉन्सिक्वेंशियल, कॉन्सिक्वेंशियल ये, ये जो देखो यहाँ पे कॉन्सिक्वेंशियल सीनियरिटी को क्या कर दिया था, मान लिया था इन्होंने, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि नहीं नहीं ये ऐसे नहीं माना जाएगा, इसको कॉन्सिक्वेंशियल सिक्योरिटी से जो है सीनियरिटी को उस पर प्रॉपर डाटा वगैरह आपको करेक्ट, अ, कलेक्ट करना पड़ेगा। अब, अब हम यहाँ पर दो हमारे पास पॉइंट निकल करके आते हैं कि एक तो ये निकल करके आया भाई कैडर का मतलब क्या है और सर्विस का मतलब क्या है, ठीक। तो एग्जाम्पल के लिए ले लेते हैं हम इसको कि गवर्नमेंट क्या करे, ये देख ले कि भाई पुलिस में एससी और एसटी के कितने लोगों का रिप्रेजेंटेशन है, बस इतना ही देख ले। या वो केवल ये देख ले कि, अ, उत्तर प्रदेश पुलिस में, राजस्थान पुलिस में, कहीं भी किसी एक स्टेट के लिए देख ले, तो वो बोल देंगे कि भाई ठीक है इसमें टोटल पॉपुलेशन का मान लीजिए कि इतना परसेंट लोग इसमें हैं एससी के एसटी के, लेकिन पुलिस में हैं, इसमें ये कहाँ पता चला कि जो हायर पोस्ट हैं उन पर ये लोग हैं कि नहीं, एससी एसटी की पॉपुलेशन के रेशो में वो लोग हैं कि नहीं, ये भी तो देखना पड़ेगा। तो कैडर के हिसाब से आपको देखना पड़ेगा, ना कि पूरी सर्विस, जिससे कि बड़े पदों पर, ऊँचे पदों पर भी क्या हो सके, उनका रिप्रेजेंटेशन हो सके, ठीक है। ये इसका बेसिक सा सिस्टम था, ठीक है। और इसको क्या करना पड़ेगा, तो पूरी एंटायर सर्विस की बजाय भाई आपको कैडर को देखना पड़ेगा। मीन्स कैडर कि भैया आईएएस कैडर की अगर बात होगी तो ये देखना पड़ेगा कि आईएएस में कितने एससी हैं, कितने एसटी हैं। आईपीएस कैडर की बात होगी तो उसमें भी आपको देखना पड़ेगा। प्लस आपको ये भी देखना पड़ेगा कि जो सेक्रेटरी लेवल के और आईएएस ऑफिसर्स हैं उनको कितना, वो वहाँ पर कितने एससी एसटी के लोग हैं, जॉइंट सेक्रेटरी लेवल पर कितने हैं, ठीक है, एडिशनल सेक्रेटरी लेवल पर कितने हैं, जो कलेक्टर अगर बनते हैं वहाँ पर किसी डिस्ट्रिक्ट में तो उस लेवल पर उनका कितना रिप्रेजेंटेशन है, ये सब आपको देखना पड़ेगा। अंधेरे में तीर आप नहीं चलाएँगे। कुल मिलाकर के बात ये इसमें निकल करके आती है, ठीक है। तो उसकी पूरी सर्विस को दे करके हम यहाँ पर ये सब देख सकते हैं, इसका जिस्ट यही है, ठीक है। तो इसमें फिर यहाँ भी लिखा हुआ देखो कि entire service can not be considered to be a cadre, पूरी सर्विस को नहीं मान सकते क्या भाई पुलिस में ठीक है एस सी एस टी के लोगों का इतना रिप्रेजेंटेशन है, बात खत्म हो गई, नहीं, आप उसमें पोस्ट वगैरह को भी देखना पड़ेगा और क्रीमी लेयर वगैरह को भी आपको उसमें से क्या करना पड़ेगा, हटाना पड़ेगा, ठीक है।
नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इसकी कि नागराज केस की। अभी हमने कहा था, जो हमने पहले भी देख लिया था कि इसमें 2006 वाले जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया था कि भाई आपको डाटा कलेक्ट करना ही पड़ेगा, इसके बिना काम नहीं चलेगा, ठीक है। तो इसी के केस में तो ये डिसाइड हुआ था कि आपको डेटा कलेक्ट करना ही करना पड़ेगा, अंधेरे में आप तीर नहीं चला पाएंगे, ठीक है। अब यूनियन गवर्नमेंट ने अपने क्या आर्गूमेंट दिए थे, थोड़ा सा ये भी देख लेते हैं हम कि भाई हम क्या चाहते हैं कि एस सी एस टी की जो पॉपुलेशन है उस पॉपुलेशन के रेशियो में हर एक सर्विस में उनका रिप्रेजेंटेशन करना चाहते हैं, ये इनका मानना था, ठीक है। और ये कह रहे हैं कि इसके लिए जो सिस्टम है, जो कुछ वो मतलब, हम्म, सरकार के पास छोड़ दिया जाए कि वो इसको चाहे तो वो अपने हिसाब से इसको क्या कर सके, डिसाइड कर सके, ठीक है। अब प्रेजेंट सिनेरियो क्या है भाई, अब प्रेजेंट में क्या चलता है, एक रोस्टर सिस्टम चलता है, ठीक है। कि उस रोस्टर सिस्टम के हिसाब से क्या होता है कि उसकी पॉपुलेशन के परसेंटेज के हिसाब से, मान लीजिए जैसे कि, आ, भारत में, मान लीजिए कि मैं हम बात कर लेते हैं यूपी की बात कर लेते हैं, ठीक है। मान लो यूपी में पॉपुलेशन है, एसटी की पॉपुलेशन मान लें हम दस परसेंट, ठीक है। और मान लीजिए जो आईपीएस की वैकेंसी है, मीन्स आईपीएस कैडर में उत्तर प्रदेश में जितने अधिकारी आते हैं वो आते हैं मान लीजिए एक हज़ार, ठीक है। तो दस परसेंट पॉपुलेशन है एस, मान लीजिए एसटी की, तो भाई इसमें दस परसेंट I P S officer होने चाहिए एसटी के। इस हिसाब से एक रोस्टर सिस्टम ये क्या करते हैं, चलाते हैं, इस हिसाब से रिप्रेजेंटेशन की इसमें बात हो रही है, ठीक है। नेक्स्ट बात हम करते हैं इसी में आगे बढ़ते हैं कि अब जब रिजर्वेशन की बात हो रही है तो यहाँ से प्री में और मेंस में भी कुछ क्वेश्चन बन जाते हैं। तो भाई इसका Constitution में कहाँ प्रोविजन दिया गया है, तो आर्टिकल 335 में क्या दिया गया है कि जो S C S T population है उनको क्या मिल सकता है, रिजर्वेशन, ठीक है। प्लस यहाँ पर एक बात हमको ध्यान रखने वाली बात क्या है कि आर्टिकल 16 का 4 और 16 का फोर ए जो हम फंडामेंटल राइट्स में देखते हैं, वो S T, sorry, S C और एस टी पॉपुलेशन को रिजर्वेशन या ऐसे कुछ लाभ देने के लिए मीन्स भारत, भारत गणराज्य को, भारत सरकार को ये अधिकार देता है कि ये इनके लिए कुछ स्पेशल प्रोविजंस कर सकते हैं, उनके लिए रिजर्वेशन दे सकते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि एस सी, एस टी या और जो पिछड़ा वर्ग में कोई भी लोग आते हैं वो अपना अधिकार बता सकें कि रिजर्वेशन हमारा अधिकार है, फंडामेंटल राइट। मीन्स यहाँ क्या समझ सकते हैं इसको शॉर्टकट में कि reservation is not a fundamental right of any citizen, any people, किसी भी कास्ट क्रीड का, उनका किसी का फंडामेंटल राइट नहीं है रिजर्वेशन। कुल मिलाकर के कहने का मतलब ये है। और इसका और दूसरा सेंस क्या है कि ये सरकार को ये अधिकार देता है कि वो चाहे तो रिजर्वेशन दे सके किसी को भी, ठीक है। चलिए, और अब इस पर हम कुछ क्वेश्चन भी देख सकते हैं आप चाहे तो। क्वेश्चन क्या है कि discuss the need for reservation in promotions. अब बात क्या हो रही है कि रिजर्वेशन प्रमोशन में क्यों हो, आपका ये इस पर क्या है, और ये आने लायक क्वेश्चन है, ठीक है, हो सकता है मेंस में आ जाए कि रिजर्वेशन की ज़रूरत क्या है भाई, किसमें, प्रमोशन में। आप इससे कितना सहमत कर सहमत हैं, आप इसके पॉजिटिव में क्या पक्ष मीन्स आपके पास आर्ग्यूमेंट्स हैं, नेगेटिव में आपके पास क्या आर्ग्यूमेंट्स हैं, आप ये लिखिए, कमेंट कीजिए इस पर, ठीक से बताइए, ठीक है। बाकी फिर एक अलग से हम किसी वीडियो में हम देखेंगे कि हाँ एक चीज़ रह गई हमारी, कॉन्सिक्वेंशियल, कॉन्सिक्वेंशियल सीनियरिटी, इसको देख लेते हैं हम कि ये क्या होती है। इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू हम समझ लेते हैं। जैसे कि मान लीजिए कोई व्यक्ति है ए और एक व्यक्ति है कोई बी, और दोनों ही ये सर्विस कर रहे हैं लेवल, अ, 3 पर, ठीक है, ये भी लेवल 3 पर है, तीनों एक साथ एक ही सर्विस में और उन्होंने काम किया। अब हुआ क्या, ये जनरल का कैंडिडेट है और ये एससी का कैंडिडेट है या एससी एसटी का, ठीक है, एससी एसटी का किसी का भी एक, एक कैंडिडेट है। अब मान लीजिए प्रमोशन होना है इनका, इनको जाना लेवल 4 पे, इनको भी जाना लेवल 4 पर। तो प्रमोशन अगर रिजर्वेशन में है तो उससे क्या होगा कि पहले इसका रिजर्वेशन की वजह से ये क्या हो जाएगा, ये मीन्स हायर हो जाएगा। बात समझ में आ गई, ये फोर्थ लेवल पर पहुँच गया। क्यों? क्योंकि इस प्रमोशन में भी रिजर्वेशन था, तो ये व्यक्ति यहाँ से उठ करके क्या हो गया, प्रमोट हो गया। अब ये व्यक्ति यहीं पर रह गया लेवल 3 पर, ठीक है। तो ये एक्चुअली अब कहाँ पहुँच गया, लेवल 4 पर, तो इसका क्या हो गया, ये सीनियर हो गया। लेकिन अब भविष्य में क्या होगा कि इसका भी प्रमोशन होगा यहाँ पर, ये भी फोर्थ लेवल में आएगा, हो सकता है एक साल बाद आ जाए, 2 साल बाद आ जाए, ठीक है। तो कॉन्सिक्वेंशियल सीनियरिटी क्या कहती है कि जब ये व्यक्ति यहाँ पर प्रमोशन में आया और ये सीनियर हो गया, तो मीन्स अब जब ये व्यक्ति इस फोर्थ लेवल पर आएगा तो ए इस बी का जूनियर होगा। अब समझ रहे हैं कि बी यहाँ बैठा होगा और सी ए यहाँ पर होगा। जबकि पहले क्या था, दोनों एक ही साथ सर्विस में सेलेक्ट हुए और ए और बी दोनों एक साथ काम कर रहे थे, और मान लीजिए कि और थोड़ा सा पहले था उसमें और ए इसका सीनियर था मान लो, लेकिन अब इसकी प्रमोशन की वजह से क्या हो जाएगा कि ये इसका सीनियर भी बन सकता है। किसमें, कॉन्सिक्वेंशियल सीनियरिटी में, कॉन्सिक्वेंशियल सीनियरिटी में, ठीक है। तो ये इसका कॉन्सिक्वेंशियल सीनियरिटी का सिस्टम है। आप इस पर अपने जो है एक क्वेश्चन लिख के आंसर लिखें और उसको क्या करें, एनालिसिस करें, और आप एक बार खुद से भी सोचें क्योंकि इंटरव्यू वगैरह में भी ये क्वेश्चन आ सकता है। आज के लिए इतना ही। Thank you, thank you very much for discussion. और चैनल को आ, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और वीडियो अगर अच्छा आपको अच्छा लगा हो तो उसको लाइक करें और नोटिफिकेशन को ऑन रखें जिससे कि आपके पास वीडियोज़ लगातार पहुंचती रहें। और दूसरा, इसके अलावा अगर आपके कुछ सजेशंस हैं तो आप हमें बताएं कमेंट में लिख करके, हम उनके भी जवाब देंगे। और आपकी पसंद के कुछ टॉपिक्स पर भी हम फिर वीडियो लेकर के आएंगे जो प्रॉपर वे में होंगे। Okay, thank you very much for discussion.